तो दोस्तों, जिन भी प्लेयर्स को ऐसा लगता है ना कि Indian Football Team का कोई ट्रायल होगा एंड then हम उसमें जाएंगे, सेलेक्ट हो जाएंगे एंड then फिर हम लोग Indian Football Team में खेलने लग जाएंगे,
ऐसे तो नहीं होता है।
तो भाई आप लोग बहुत गलत फैमिली में जी रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको Indian Football Team में खेलना है ना तो उसका एक प्रोसीजर होता है पर्टिकुलरली, आपको स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ता है। एंड आज की इस वीडियो में हम उसी प्रोसीजर के बारे में डिस्कस करेंगे, आपको कंप्लीटली बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको कौन कौन से लीग्स में खेलना होगा जिससे कि आप लोग Indian Football Team तक जा सकते हो। नमस्कार दोस्तों, तो आप सभी लोगों का स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। एंड दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि Indian Football Team में आप लोग कैसे अपनी जगह बना सकते हो। दोस्तों, डायरेक्टली कोई भी प्लेयर Indian Football Team में नहीं खेल सकता, उससे पहले उसको कैंप के थ्रू जाना पड़ता है। लाइक 15 से 30 दिनों का कैंप चलता है Indian Football Team के लिए, वहां पर जो प्लेयर सेलेक्ट होते हैं सिर्फ वही उनकी मेन टीम में खेल सकते हैं। बट अब बात आती है कि आप लोग कैंप तक कैसे जा सकते हो। कैंप तक भी ये नहीं है कि जिसका मन करे वो जा सकता है कैंप में। जो Indian Football Team के स्काउट्स होते हैं ना, वो कुछ प्लेयर्स को सेलेक्ट करते हैं कैंप के लिए, कुछ प्लेयर्स को बुलाते हैं, सिर्फ वही प्लेयर्स जा सकते हैं। एंड कुछ पर्टिकुलर लीग से वो उठाते हैं प्लेयर्स को, लाइक जो लीग्स चलते हैं ना इंडिया में, उसमें से उन प्लेयर्स को उठाते हैं एंड then उनको फिर कैंप के लिए बुलाते हैं। एंड इसी सब चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप लोग कौन-कौन से लीग्स में खेल सकते हो, क्या प्रोसीजर होता है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको हर एक प्रोसीजर बताऊंगा कि आप लोग कैसे स्टेप बाय स्टेप जा सकते हो एंड उस लेवल तक पहुंच सकते हो। तो इस वीडियो में हमारे साथ एंड तक बने रहना। एंड दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी क्लिक कर देना, जिससे कि आपको रेगुलरली ऐसे अपडेट्स मिलते रहे हमारे चैनल के जरिए।
चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि आज की वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, क्योंकि गाइस इसमें ना बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ आप लोगों को। ऐसा नहीं है कि ये कोई टिकटॉक है, यहाँ पर आपको 15-20 सेकंड की वीडियो में मैं आपको हर चीज़ बता दूँ, तो ध्यान से सुन लेना। वीडियो बड़ी होगी बट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर इस पर क्लिक करा आके देख रहे हो तो कंप्लीटली एंड तक देखना, आधी इन्फॉर्मेशन लेके मत जाना, बाद में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। नहीं तो दोस्तों, जब आप लोगों को कोई चीज़ अचीव करनी होती है ना तो उसका एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है। दोस्तों, ऐसे ही Indian Football Team में अगर आप लोगों को खेलना है ना तो उसका एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है एंड वो ये है, ये आप लोग देख सकते हो क्या है। ये जो ट्राइंगल है ना गाइज, इसको अपने दिमाग में छाप लेना, मैं स्क्रीन पे आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। अब मैं आपको बताता हूँ ये है क्या। इंडियन फुटबॉल की जो गवर्निंग बॉडी है ना, जो कि है ए I F F, यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, उनकी वेबसाइट पे है ये। उन्होंने इसमें बताया है कि आप लोग कैसे Indian Football Team तक पहुंच सकते हो बिल्कुल बेसिक लेवल से। तो उसी सब चीज़ों के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसमें अगर आप लोग डायरेक्टली देखोगे हो सकता है आपको थोड़ी कन्फ्यूजन हो, समझ में ना आए, इसलिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में समझाऊंगा। हर एक चीज़ को ध्यान से सुनना, उसके बाद कोई डाउट रह जाता है तो मुझे कमेंट कर कर बता देना, नहीं तो मुझे इंस्टाग्राम पर टेक्स्ट कर देना, मैं आप लोगों को बता दूंगा, वो डाउट भी क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों, ये जो ट्राइंगल है ना, इसमें एक्चुअली क्या है, जो मेंस टीम है, वुमेन्स टीम है एंड जो जो, अ, बाकी एज कैटेगरीज की टीम है, लाइक अंडर 18 की टीम्स होती है, अंडर 17, अंडर 15, अंडर 13, सभी के लिए है, सभी के लिए प्रोसीजर है।
तो इसको ध्यान से सुनना। सबसे पहले गाइस इसमें कॉम्पिटिशन्स आते हैं, आप लोगों को ना सबसे नीचे वाले लेवल पे कॉम्पिटिशन्स पे खेलना होगा, लाइक जो आपके स्टेट में कॉम्पिटिशन्स होते हैं। अब कौन कौन से कॉम्पिटिशन्स होते हैं? सबसे पहले आता है गोल्डन बेबी लीग, ये होता है बहुत जूनियर एज कैटेगरी के लिए, लाइक अंडर इलेवन अंडर थर्टीन के लिए होता है ये। देन सेकंड आता है आपको इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स, जो आपके इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स होते हैं। अगर आप लोग स्कूल टीम में हो तो ट्राई करो अपनी स्कूल की जो फुटबॉल टीम है उसमें सेलेक्ट हो, वहाँ से आप लोग खेलो। जब आप लोग स्कूल टीम में खेलोगे देन वहाँ से आपको स्काउट्स मिलेंगे जब आप लोग मैचेस के लिए जाओगे। थर्ड चीज़ आ जाती है प्राइवेट अकेडमीज, जो प्राइवेट अकेडमीज होती है उनमें जाकर आप लोग ज्वाइन करो, उनके थ्रू मैचेस खेलो, वहाँ से भी आप लोग के पास चांस हो सकते हैं। देन आता है आपका A I F F trials, A F F trials in state, जो आपके स्टेट लीग्स होते हैं ना, स्टेट में लीग्स चलते हैं, उनमें ट्राई करो। देन आपका आता है लोकल टूर्नामेंट्स वगैरह जो आपके स्टेट में हो रहे हैं, आसपास डिस्ट्रिक्ट में हो रहे हैं, उनमें ट्राई करो। ये मैंने आपको पांच चीज़ें बताई है, ये एक लेवल पे है, लाइक ये बिल्कुल बेसिक लेवल है। आप लोगों को पहले इन लीग्स में खेलना पड़ेगा, इन टूर्नामेंट्स में खेलना पड़ेगा। जब आप लोग यहाँ अच्छा परफॉर्म करोगे ना तो इसके जो ऊपर वाला लेवल है आप लोगों का सिलेक्शन वहाँ पर होगा। अब वहाँ पर सिलेक्शन होगा कैसे? जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आप लोग अभी स्कूल लेवल पे हो, आप अपनी स्कूल की टीम से खेलते हो, आप लोग जाओगे जोनल्स के लिए, अपनी स्कूल टीम से जाओगे जोनल्स में खेलने जाओगे, क्लस्टर्स में जाओगे, इंटर जोनल्स में जाओगे, तो वहाँ पर आते हैं दोस्तों स्काउट्स। स्काउट्स कैसे होते हैं? इससे जो ऊपर का लेवल है ना वो आती है नेशनल चैंपियनशिप वगैरह, club national championship and state national championship. तो जैसे मानो आपकी जो क्लब नेशनल चैंपियनशिप है उसमें जो क्लब्स होंगे ना उसके स्काउट्स आएंगे, वो वहाँ से आप लोगों को सेलेक्ट करेंगे अगर आप लोग अच्छा परफॉर्म करते हो। अगर आप लोग इंटर कॉलेज में अच्छा परफॉर्म करते हो, इंटर स्कूल में अच्छा परफॉर्म करते हो, तो वहाँ के जो सेलेक्टर्स होंगे ना उस क्लब के, वो आपको आके सेलेक्ट करेंगे। इसका एक मैं बहुत बढ़िया एग्जाम्पल देता हूँ, रियल लाइफ एग्जाम्पल है। हमारे जो स्कूल टाइम था ना, जब मैं स्कूल में था, इलेवेंथ में था मैं, मेरा एक सीनियर था ट्वेल्थ में, तो हम लोग गए थे गाइस इंटर जोनल्स के ट्रायल्स के लिए। इंटर जोनल होने वाला था एंड उसके ट्रायल्स के लिए गए थे हम, स्कूल से तीन बच्चे गए थे। तो हमने वहाँ पर, वहाँ पर जो हमारा वो सिलेक्शन जब हो रहा था ना, तो एक जो मेरा फ्रेंड था, लाइक जो सीनियर था, उसका सिलेक्शन हो गया था इंटर जोनल्स के ट्रायल्स में। एंड वहाँ पर कुछ क्लब्स के, दिल्ली के जो लीग्स होते हैं ना दिल्ली में, उसके एक क्लब था, उसका एक कोच आया एंड उसने, उसने उसको बोला कि क्या तुम हमारे क्लब से खेलोगे, जो हमारा अपकमिंग लीग आ रहा है, क्या तुम उसमें खेलोगे। बट उस समय उसने मना कर दिया था क्योंकि वो ऑलरेडी एक क्लब से खेल रहा था सेम लीग में। तो आप लोग समझ रहे हो, बिल्कुल रियल लाइफ एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दे रहा हूँ कि जब आप लोग यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करोगे ना जोनल पे, इंटर जोनल पे, तो यहाँ से आपको इससे एक ऊपर वाला जो लेवल होता है ना, वहाँ के जो स्काउट्स है वो आते हैं। अगर आप लोग अच्छा परफॉर्म करोगे आपको बिल्कुल सेलेक्ट करेंगे गाइज वो। जब आप लोग इससे ऊपर वाले लेवल पे खेलोगे तो इससे ऊपर वाले लेवल पे आपके क्या क्या आते हैं, आपके आता है नेशनल क्लब कंपटीशन आता है। क्लब कंपटीशन के अंदर क्या क्या होता है, Hero elite league, Hero junior league, Hero sub junior league, ये होते हैं अंडर 18, अंडर 15 एंड अंडर 13 की एज कैटेगरी वाले।
देन आपका साथ में आता है नेशनल स्टेट चैंपियनशिप। इसमें भी आपका ऐसे होता है, संतोष ट्रॉफी हो गया आपका, जूनियर एनएफसी हो गया आपका, सब जूनियर एनएफसी हो गया। एनएफसी मतलब नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप। तो जब आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट होगे उन क्लब्स के थ्रू, जब आप लोग उन क्लब्स के थ्रू यहाँ पर खेलोगे या फिर अपनी State Football Association को आप रिप्रेजेंट करोगे, तो लाइक ये होता है कि ये नेशनल लेवल होता है गाइस, ये नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप एक नेशनल लेवल है। जब आप लोग यहाँ पर जाओगे, आप लोग और स्टेट की टीम्स के साथ खेलोगे ना, जब आप लोग यहाँ अच्छा परफॉर्म करोगे ना, तो यहाँ पर आते हैं Indian Football Team के स्काउट्स। सुन रहे हो ना ध्यान से, Indian Football Team के स्काउट्स आते हैं नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप वगैरह में। यहाँ अगर आपने अच्छा परफॉर्म कर दिया ना गाइस, तो आप लोग डायरेक्टली आपको कॉल अप आएगा Indian Football Team के लिए, Indian Football Team के, सॉरी, Indian Football Team के कैंप के लिए आपको कॉल अप आएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, आपको कैंप के थ्रू होकर जाना पड़ेगा। अगर अच्छा परफॉर्म करते हो इन कॉम्पिटिशन्स में, कॉल अप आएगा, देन आप लोग जाकर खेलोगे Indian Football Team के कैंप में, एंड देन वहाँ से आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा Indian Football Team के लिए, अगर वहाँ भी आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो। अब ये तो बात हो गई गाइस जूनियर टीम के लिए। बात करते हैं अब सीनियर टीम के लिए। ये तो चलो ठीक है, अंडर 18, अंडर 15, अंडर 13 की एज कैटेगरी वाले थे, जो यहाँ परफॉर्म अच्छा करेंगे वो उनको आगे चांस मिल जाएगा। अब बात आती है सीनियर टीम के लिए, लाइक जो प्लेयर्स है 18 अबव एंड 20 अबव, उनके लिए क्या, उनको चांस मिलता है प्रोफेशनल लीग्स में। प्रोफेशनल लीग्स आते हैं आपके Hero Indian women's league, women's के लिए इंडियन वुमेंस लीग हो गया, बॉयज़ है उनके लिए आ जाता है I league second division, I league and I S L. अब इन तीन लेवल तक आप लोग कैसे पहुंच सकते हो? जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप लोग जब inter school, inter college, then inter university यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करोगे ना, लाइक अपनी स्टेट जो टीम है आपकी, जो स्टेट लेवल पर जब आप लोग परफॉर्म करोगे, जैसे मैंने अपना दोस्त का एग्जाम्पल दिया था, तो अगर वो उस क्लब से जैसे खेल रहा था उस लीग में, वो था स्टेट लीग, अगर वो वहाँ अच्छा परफॉर्म करता है ना स्टेट लीग में, तो उसको फिर जाना है आगे नेशनल लीग्स में, उनको चांस मिलेगा। नेशनल लीग में आप क्या जाते हैं, second division, I league and then I S L. अब वहाँ से अगर मानो अच्छा परफॉर्म करता है देन उसको सेकंड डिवीजन में चांस मिल जाता, सेकंड डिवीजन में और अच्छा परफॉर्म करेगा तो इन जो, अ, I S L, sorry, I league के क्लब्स है वो उसको सेलेक्ट कर लेंगे वहाँ से। आई लीग में अच्छे परफॉर्म करते हैं तो वो प्लेयर्स I S L में सेलेक्ट हो जाते हैं। तो गाइस ये एक प्रोसीजर होता है, आपको ना स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ता है, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली आप बिल्कुल ऊपर वाले लेवल पे पहुंच के खेलने लग जाओगे। तो गाइज यही एक प्रोसीजर था। जब आप लोग इन प्रोफेशनल लीग्स में खेलोगे ना, ये होते हैं प्रोफेशनल लीग्स। प्रोफेशनल लीग्स में आपके आते हैं मेन चार लीग्स। बॉयज़ के लिए होते हैं Indian, uh, uh, Indian super league, secondly I league, third I league second division, and women's के लिए होता है इंडियन वुमेन्स लीग। अब आपको मैं ये बता चुका हूँ आप कि यहाँ तक कैसे खेल सकते हो इन प्रोफेशनल लीग्स तक। छोटे लेवल पे खेलो, स्कूल लेवल पे खेलो, कॉलेज लेवल पे खेलो, वहाँ से देन और ऊंचे और अब अच्छे लेवल पे आओ, लाइक क्लब लेवल पे आओ, देन नेशनल लेवल पे आओ। जब आप लोग इन लीग्स में खेलोगे उसके बाद जब आप लोग इन लीग्स में अच्छा परफॉर्म कर दोगे ना, तो गाइज यहाँ से आपको फिर सीनियर प्लेयर्स के लिए डायरेक्टली कॉल अप आता है इंडियन नेशनल टीम के कैंप के लिए।
इसका एक रीसेंट एग्जांपल बताता हूँ, अनवर अली। अनवर अली हो सकता है आप लोगों ने नाम सुना हो, अभी आईएसएल में उसने डेब्यू किया था, आईएसएल में बहुत बढ़िया खेला वो, एज अ सेंटर बैक या राइट बैक था वो, बहुत अच्छा उसने परफॉर्म किया। वहाँ से उसको डायरेक्टली कॉल अप आ गया Indian Football Team के कैंप के लिए। आईएसएल में खेला था इस साल वो एफसी गोवा से, उसको कॉल अप आया इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम के कैंप पे, उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया एंड अब वो Indian Football Team के लिए सेलेक्ट हो गया। तो आप लोग देख रहे हो ये एक पाथ है गाइस, ये ऐसे ही फालतू में कुछ बनाया नहीं गए, इसको इसके थ्रू आपको होकर होकर जाना ही पड़ेगा जब भी आप उस लेवल तक पहुंच सकते हो। एंड अब मैं आप लोगों को ये बताता हूँ बिल्कुल बेसिक कि आप जो बिल्कुल बेसिक मैंने आप लोगों को बताई थी ना चीज़ें कि आप लोग प्राइवेट अकेडमीज़ में खेल सकते हो, लोकल टूर्नामेंट्स में खेल सकते हो, स्टेट लीग्स में खेल सकते हो, इंटर स्कूल खेल सकते हो, इनमें आप लोगों का सिलेक्शन कैसे होगा, इनके बारे में आप लोग कैसे पता चलेगा आपके जो स्टेट लीग्स वगैरह होते हैं उनके बारे में। तो गाइस आपकी जो स्टेट की फुटबॉल एसोसिएशन होती है ना, उनको आप लोग फॉलो करना शुरू कर दो। जैसे मैं रहता हूँ दिल्ली में, दिल्ली की जो स्टेट की फुटबॉल एसोसिएशन है उसका नाम है फुटबॉल दिल्ली। उसको मैं इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करता हूँ, फेसबुक पे भी फॉलो करता हूँ, उनकी वेबसाइट भी मैं रेगुलरली चेक करता हूँ। ऐसे आप लोग जिस भी स्टेट में रहते हो ना, उनकी वेबसाइट्स वगैरह रेगुलरली चेक करते रहो। जब भी उनके कोई ट्रायल्स आते हैं ना under thirteen, under fifteen and under eighteen की कैटेगरी के लिए या फिर सीनियर कैटेगरी के लिए, तो वहाँ से अपडेट मिल जाता है। लाइक रिसेंटली संतोष ट्रॉफी के ट्रायल्स भी हुए थे, तीन चार महीने पहले हुए थे दिल्ली स्टेट टीम के लिए, तो ऐसी और भी स्टेट टीम्स के लिए हुए थे, तो उसमें सेलेक्ट होने के चांसेस रहते। दोस्तों आप में से जिनको अपनी State Football Association के बारे में नहीं पता उनको भी मैं बता देता हूँ कि डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों के साथ एक लिंक शेयर कर रहा हूँ, जाकर उस पर क्लिक करना। वहाँ पर इंडिया की जितनी भी स्टेट की फुटबॉल एसोसिएशन है उनके सबके नाम आ जाएंगे, उन पर जिस भी स्टेट में आप रहते हो उस पर जाकर क्लिक करना, वहाँ से आपको उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, उनकी वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, कौन से लीग्स वगैरह में वो खेलते हैं, वो सब चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो जाकर ज़रूर चेक करना, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रह सकता है। एंड अपनी जो State Football Association है उनकी वेबसाइट रेगुलरली चेक करते रहो, साथ में उनके इंस्टा पेजेस को भी फॉलो कर लो, फेसबुक पेजेस को फॉलो कर लो, वहाँ से आपको उनके ट्रायल्स वगैरह के अपडेट्स मिल जाएंगे। जब आप लोग वहाँ जाओगे, अच्छा परफॉर्म करोगे, तो आप लोगों के पास देन फिर नेशनल लेवल पे खेलने का चांस। आज की इस वीडियो में जो चीज़ मैंने आपको बताई थी उसका मैं एक समरी आप लोगों को दे देता हूँ कि दोस्तों अगर आप लोगों को Indian Football Team में खेलना है तो उसका कोई डायरेक्ट ट्रायल नहीं होता, उसके लिए आपको सबसे पहले कैंप के थ्रू जाना पड़ता है। कैंप में जो प्लेयर सेलेक्ट होंगे वही सिर्फ मेन टीम में खेल सकते हैं दोस्तों। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था लेवल के बारे में कि सबसे पहले आपको सबसे छोटे लेवल पे खेलना पड़ेगा, या, यानी कि आपको अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे खेलना पड़ेगा, अपने इंटर स्कूल लेवल पे, अपने इंटर कॉलेज लेवल पे खेलना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप लोग वहाँ अच्छा परफॉर्म करते हो तो देन आप लोग खेलोगे अपनी स्टेट लीग्स में। आपकी जो स्टेट में लीग्स होते हैं उनमें आपको अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, देन वहाँ से आप लोगों को चांस मिलेगा नेशनल लेवल पर। लाइक आपको नेशनल लीग्स में चांस मिलेगा, जैसे हीरो एलाइट लीग हो गया, जूनियर लीग हो गया, सब जूनियर लीग हो गया, सीनियर्स की बात करें तो उसमें आ जाते हैं प्रोफेशनल लीग्स, आप लोगों के आई लीग हो गया, आई लीग सेकंड डिवीजन हो गया, आईएसएल हो गया, उनमें आप लोगों को धीरे धीरे चांस मिलेगा। अगर आप लोग अच्छा परफॉर्म करते हो वहाँ तो देन आप लोगों को Indian Football Team के कैंप के लिए कॉल अप आता है। वहाँ अगर आप लोग सेलेक्ट हो जाते हो देन आप लोग डायरेक्टली Indian Football Team में खेल सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। दोस्तों देखो आज की वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो गई मुझे पता है, बट गाइस बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो थी एंड इसमें काफ़ी सारा कंटेंट था, इसलिए थोड़ा बताने में ज़्यादा टाइम लग गया, बट आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहने वाली है गाइस। मैं मतलब गारंटी दे सकता हूँ आप लोगों को, आपके लिए हेल्पफुल रहने वाली है। काफ़ी प्लेयर्स को नहीं पता होती है सारी इन्फॉर्मेशन, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। एंड अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो इसको लाइक करना एंड हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी आपको ये वीडियो। उसके एंड गाइज अगर आप लोग को कोई डाउट है ना तो डायरेक्टली आप लोग मुझसे पूछ सकते हो इंस्टाग्राम पर, नहीं तो कमेंट कर, कर, कमेंट कर देना। जब भी मैं आपका कमेंट देखूंगा मैं आप लोगों को ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा। अगर आप लोग आप लोगों को कोई वैलिड क्वेश्चन होगा तो मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। एंड हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों, एंड इस वीडियो को ना शेयर ज़रूर करना भाई, ज़रूर शेयर करना अपने इंस्टाग्राम की जाकर स्टोरीज पे लगा दो, कहीं भी जाकर शेयर करो, बस शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। बहुत मेहनत लगी है इस वीडियो में बनाने में, इन्फॉर्मेशन वगैरह ढूंढने में। एंड दोस्तों ऐसे ही हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहना। तो हम मिलेंगे अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के bye bye, love you all, stay safe, stay healthy, come on India, let's play football.